Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास इलेवेंथ के हॉर्नबिल बुक से Childhood पोएम जो कि मार्कस नेटन द्वारा लिखा है, उसको पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कविता में जो कवि हैं, वो अपने बचपन की समाप्ति के विषय में बहुत ज़्यादा व्याकुल प्रतीत होते हैं। क्योंकि यह बड़े होने की प्रतिक्रिया जो है वो सामान्य है। फिर भी कवि अपने दो ठे प्रश्नों के जवाब खोजने के लिए बहुत ज़्यादा व्याकुल है। पहला जो उनका सवाल रहता है, वो रहता है कि मेरा बचपन कब बीत गया? और दूसरा जो क्वेश्चन रहता है, मेरा बचपन कहाँ गया? उनके बचपन के प्रस्थान के समय में पहली संभावना उस आयु से संबंधित है जब उसने 11 वर्ष की आयु पूरी की थी। तब उन्हें यह ज्ञान हुआ कि नरक तथा स्वर्ग ज्योग्राफी सेक्टर में नहीं पाए जाते। ऐसा इसलिए क्योंकि उन्हें संसार में किसी निश्चित स्थान पर स्थित नहीं किया जा सकता। तो वह इस निष्कर्ष पर पहुँचा कि वे विद्यमान ही नहीं थे। इस प्रकार वो अपने तर्क शक्ति के आधार पर एक तर्क संगत निष्कर्ष तक पहुँचे। जो दूसरी पॉसिबिलिटी यानी संभावना उस समय से संबंधित है जब उन्होंने पाखंड, मिथ्या ये सारी चीज़ों को समझ लिया। वो बिल्कुल वैसे नहीं थे जैसे प्रतीत होते थे। वे प्यार की बातें करते थे तथा प्यार के परामर्श दिया करते थे, किंतु इतने स्नेह से व्यवहार नहीं करते थे। जो तीसरी संभावना की बात हो रही है उस समय से संबंधित है जब उन्होंने यह पाया कि वो अपने मस्तिष्क के स्वामी स्वयं हैं और जिस तरीके से चाहे उस तरीके से उसे प्रयोग कर सकते हैं। अब वो अपने विचार उत्पन्न कर सकते थे तथा उसे दूसरों के विचार दोहराने की आवश्यकता बिल्कुल ही नहीं थी। उसके ऊपर अपने निजी अस्तित्व की भावना प्रकट हुई और वो आश्चर्य करते हैं कि क्या उसने अपना बचपन इन दिनों में से किसी दिन में गंवा दिया है। क्योंकि बड़े होने की प्रक्रिया में ऐसी चीज़ें होती हैं कि हमारा बचपन कब खत्म हो जाता है हमें एहसास ही नहीं होता। किसी प्रकार का कोई भी त्योहार आता है, कोई फेस्टिवल होता है, जब हमें ऐसा लगता है कि अब उस त्योहार में किसी प्रकार का कोई जील नहीं है, हम उसे इंजॉय नहीं करते हैं, ऐसा लगता है कि सामान्य दिन है, तो समझ लीजिएगा कि आपका चाइल्डहुड समाप्त हो गया है। तो ऐसा ही कुछ चीजें हुई होंगी कवि के साथ भी, जिस पर वो बहुत ज्यादा आश्चर्य करते हैं और सोचते हैं कि क्या वही दिन थे जब चीजों को मैं समझने लगा, दुनिया को समझने लगा, तब मेरा बचपन समाप्त हो गया। जो अंतिम स्टैंजा है इसमें कवि समस्या पे बात करते हैं कि उनका बचपन आखिर में कहाँ अदृश्य हो गया, गायब हो गया। अपने सीमित ज्ञान के आधार पे वे सोचते हैं उनकी बाल अवस्था किसी ऐसे भूले भटके जगह पे चली गई है जो किसी छोटे से बच्चे के चेहरे में छिपी हुई थी। यहाँ पे बताया गया है कि कवि बड़े हो चुके हैं और इनका बचपना जा चुका है, इनको दुनियादारी समझ में आने लगा है। हिडन का जो अर्थ है छिपा हुआ का, वो अपने किशोरा अवस्था और बाल अवस्था है जिसे हम लोग बचपन कहते हैं, उसमें वो तुलना करते हुए बताते हैं कि जिस तरीके से बड़े होने की प्रक्रिया निरंतर चलती जाती है, पहले हम छोटे से बच्चे थे, हम शैशव का स्थान लिए, फिर बड़े हो गए, तो कुल मिला के ये बड़े होने की प्रक्रिया में हम ये नहीं समझ पाते हैं कि हमारा बचपन कब बीत गया और फाइनली हम बड़े हो जाते हैं। और वही सारी बातें सोच के जो कवि हैं इस कविता के वो बता रहे हैं और खुद से प्रश्न कर रहे हैं और प्रश्न का जवाब ढूँढने का प्रयास कर रहे हैं कि आखिर में उनका बचपन कब चला गया। क्या बचपन तब चला गया जब वो चीजों को समझने लगे, जब वो स्वर्ग और नर्क के बारे में जानने लगे कि स्वर्ग और नर्क और कुछ नहीं, बस एक मनगढ़ंत बातें हैं, मिथ्या है, ऐसी चीजें तो ज्योग्राफी में पढ़ने को मिलती ही नहीं है, या फिर तब इनको पता चला कि चाइल्डहुड चला गया है जब लोगों के षड्यंत्र को इन्होंने समझना शुरू कर दिया। ये सारी क्वेश्चंस कवि के दिमाग में चल रहा होता है और यहाँ पे आपका ये कविता समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.